भाषी राज्य जहां bjp को दो हज़ार चौबीस Lok Sabha Chunav में बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ा, बावजूद इसके मध्य प्रदेश में पार्टी ने सभी उनतीस लोकसभा सीटें जीत ली। कुछ सीटें छोड़ दें तो जीत का अंतर भी लाखों वोटों का रहा। आखिर ये हुआ कैसे? इस पर राजनीतिक दलों का अपना मत है, लेकिन राजनीति के पंडित इसके कई कारण बता रहे हैं।
एमपी में congress की हार के पीछे पार्टी के दर्जनों तर्क हैं, लेकिन तर्कों में congress के निशाने पर केवल bjp है। congress का कहना है कि bjp ने pm modi से लेकर संगठन तक ने पूरी ताकत झोंकी। bjp ने पानी की तरह पैसा बहाया। congress के पास रिसोर्स नहीं थे और हमारे अकाउंट सीज कर दिए गए थे।
समूची भारतीय जनता पार्टी ने, अगर आप प्रधानमंत्री जी के दौरों की गिनती करें और गृह मंत्री जी के दौरों की गिनती करें या बाहर से आए हुए यहाँ पर जो पदाधिकारी bjp की उनकी गिनती करें, पूरी शक्ति उन्होंने मध्य प्रदेश में झोंकी, सिर्फ इसलिए कि वो यहाँ से कोई नैरेटिव क्रिएट करना चाहते।
दूसरी तरफ bjp एमपी में मिली बम्पर जीत के लिए पार्टी के मूल मंत्र सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास को जिम्मेदार बता रही है। bjp इसके लिए पिछले बीस सालों के विकास की दलील दे रही है। bjp ने मध्य प्रदेश का विकास किया है, हमारे संगठन की मजबूती पर काम हुआ है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का एक मूल मंत्र है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास। और इसी मूल मंत्र पे मध्य प्रदेश की अगर मैं बात करूं तो भारतीय जनता पार्टी के साथ जो इतिहास है, पिछले बीस वर्षों का इतिहास है जो उन्होंने मध्य प्रदेश की जनता का विकास किया है। एक बीमारू राज्य को दो हज़ार तीन से पहले का जो बीमारू राज्य था उसे विकसित राज्य बनाने का जो काम किया है वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है।
एमपी में congress के सूपड़ा साफ और bjp की बम्पर जीत पर राजनीति के जानकारों का कुछ और ही कहना है। वरिष्ठ पत्रकार दिनेश गुप्ता का कहना है कि दो हज़ार तीन के बाद एमपी में congress का संगठन लगातार कमजोर होता चला गया और bjp मजबूत होती चली गई। एमपी बाइपोलर स्टेट होने की वजह से मतदाताओं ने कभी congress तो कभी bjp को एक तरफा वोट दिया।
मध्य प्रदेश में आप पहले दो हज़ार तीन के पहले देखेंगे तो ये congress का राज्य था। भले ही ये कहा जाता था कि भाजपा यहाँ मजबूत है, काडर है। दो हज़ार तीन के बाद कुछ राजनीतिक परिस्थितियाँ ऐसी बनी कि congress कमज़ोर होती गई और इसका फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी ने उठाया। तो जो congress की कमजोरी से भाजपा मजबूत है, यदि भाजपा खुद के कारणों से मजबूत होती तो दो हज़ार तीन के पहले भी जब congress की सरकारें आती थी, दस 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 साल रहती थी, तो वो नहीं रह पाती।
वहीं वरिष्ठ पत्रकार दिनेश निगम त्यागी bjp की बड़ी जीत के लिए मजबूत संगठन, मोदी लहर और राम मंदिर के मुद्दे को जिम्मेदार बता रहे हैं।
पहली बात तो ये आप समझ लीजिए कि मध्य प्रदेश में भाजपा का संगठन बहुत मजबूत है, कैडर यहाँ का बहुत मजबूत है, संघ देश में सबसे ज्यादा कहीं मजबूत माना जाता है तो मध्य प्रदेश में माना जाता है। तो एक तो भाजपा और संघ दोनों मध्य प्रदेश में मजबूत है। दूसरा, congress लगातार कमजोर है, चाहे जोन से चुनाव हो चाहे संगठन हो, कहीं वो खड़ी नहीं हो पा रही है।
एक तरफ हिंदी भाषी राज्य उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा में bjp को बड़ा झटका लगा। महाराष्ट्र, बंगाल में पार्टी बड़े अंतर से पिछड़ गई। वहीं एमपी में bjp ने क्लीन स्वीप किया, जिसकी वजह रही bjp का कसा संगठन, संघ का सहयोग, बूथ स्तर पर कार्यकर्ताओं की सक्रियता। ऊपर से मोदी का चेहरा और राम मंदिर मुद्दा भी कारगर साबित हुआ। प्रशांत कटारे, न्यूज़ अठारह, भोपाल।
सिंगरौली में दिन।